समस्कार मैं हूँ आपके साथ एमन्च और आप देख रहे हैं केकिली न्यूस सब्बा सुप्रीमों अखिलेश श्यादव ने हात्रस की सिकंद्रा राव विधान सभा में चुनावी सभा को तीन जनपतों में मददाताओं को लुभाया बता दे कि अखिलेश श्यादव ने कहा कि आपको पहले चरण के चुनाव की हवा का पता चल गया होगा आपसे दूर नहीं है वो जिले जहां वोट पड़े हैं कहने को हर दल कुछ ना कुछ कह रहा है लेकिन पहले चरण में ही उत्तरप्रदेश का महौल बदल गया है आगे अपने संबोधन में उन्होंने बीजीपी पर जम कर हमला बोला क्या कुछ कहा अखिलेश श्यादव ने तेखिए इस रिपोर्ट में अखिलेश श्यादव ने कहा कि अलिगर के इस दिले के लोग जानते होंगे बीजीपी का सफाया हो चुका है जूट इसलिए बोल रहे हैं कि 5 साल में उन्होंने जो काम करना चाहिए था वो नहीं किया डबल इंजिन की सरकार में एक ही चीज डबल हुई है और वो है भ्रस्टाचार उनका छोटा निता है तो वो छोटा जूट बोल रहा है बड़ा निता है तो बड़ा जूट बोल रहा है सबसे बड़ा निता है तो वो सबसे बड़ा जूट बोल रहा है जिन लोगों ने अखबार पढ़ा होगा वो यह जानते होंगे कि गुजरात का एक व्यापारी 28 बैंकों का पैसा लेकर भाग गए अखलेश यादव ने आगे कहा कि वो कहते थे कि हवाई चपल पहनने वाले हवाई जहाज में चलेंगे लेकिन ये छोटे वाहन भी नहीं चला पा रहे समाजवादी सरकार जरूरत पढ़ने पर पेट्रोल डीजल भी फ्री देगी बिजली 300 यूनिट फ्री देगी सपह ने कारखाने बनाएं बिजली उत्पादन के वहाँ से दिखाएंगे कि बजट से हम क्या कुछ कर सकते हैं बजट से हर साल का 300 करोड बिजली फ्री देनी की बात कही थी मुख्यमंत्री बिजली कारखाने का काम भी नहीं बता पा रहे इटा से लखनव जाओ तो देख लेना कितना बड़ा कारखान बन रहा है डबल इंजन की सरकार पता नहीं कहां रफ्तार बढ़ा रही है यहां पर समाजवादी पार्टी के नेता संग्ठन के सभी पदादिकारी और हमारे दूसरे गडवन्दन दल के सभी नेता इस कारक्यम में उपस्तित बड़ी संख्या में हमारे आदड़े बज़र्ग किसान भाई नौजवान साथी और पत्कार बंदूओं मैं सबसे पहले सिकंद्राओ और हात्रस के सभी अपने साथियों का बहुत भाई धनिवाद और आभार पिकट करना चाहता हूँ चुनाओ के समय पर इस मैदान में मुझे कई बार आने का मौका मिला है इस मैदान में हमें कई बार अपील करने का मौका मिला है बिधान सभा का चुनाओ रहे होंगे आपके बीच में आने का मौका मिला है लेकिन इस समय जब मैं आपके बीच में आया हूँ और अपील करने आया हूँ उस समय आपको पहले चैरन्ड के चुनाओ की हवा का पता लग गया होगा आपसे दूर नहीं है जिला जहां पर बोट पड़े है कहने को हर दल कुछ न कुछ कह रहा है लेकिन पहले चैरन्ड के चुनाओ से ही उत्ता प्रदेश का माहौल बदल गया है ये बात मानते हो के नहीं मानते ये बताओ पहले हमारे अलीगड के लोग जानते होंगे जिस चरण में चुनाओ हुआ है उस चरण के लोगों ने और खासकर किसान और नौजवानों ने और जिस तरीके से वेपारियों ने साथ दिया है बारसी जनता पार्टी का सफाया हो चुका है और ये बात इसलिए मानिए कि जैसे ही पहले चरण का चुनाओ खतम हुआ है बारती जनता पार्टी के नेताओं की भाषा बदल गई है भाषा बदल गई कर ने बदल गई मुझे नहीं लगता कि यहाँ बारती जनता पार्टी का कोई बड़ा नेता आया था और अगर आया होगा तो आप जानते होगे के कैसा कैसा जूट बोला जा रहा है उनके नेता जहां जा रहे हैं जूट बोलने है और जूट इसलिए बोलने हैं तो हुआ है भेस्ता चार और मेंगाई हमारे किसान जानते होंगे कि डवल इंजन की सरकार ने उन्हें हर चीज में किल्लत दे दी परेशानी पैदा की और इतना दुख और तकलीफ कभी किसान और गरीब को नहीं जहलनी पड़ी होगी जितनी इनकी डवल इंजन की सरकार में सामना करना पड़ रहा है इनके नेता जहां जा रहे हैं वहां जूट बोले हैं अगर उनका छोटा नेता है अगर उनका कोई छोटा नेता है तो वो छोटा जूट बोला है अगर तोड़ा बड़ा नेता है तो बड़ा जूट बोला है और जो सबसे बड़ा नेता है वो सबसे बड़ा जूट बोला है आज जिन जिन लोगों ने अखवार पढ़ा होगा जिन जिन लोगों ने अखवार ध्यान से पढ़ा होगा वो जानते होंगे के गुजरात के वैपारी करीबन 28 बैंकों का पैसा लेके भाग गए ये पढ़ लिया के नहीं पढ़ा 28 बैंकों का 22,000 करोर रुप्या पैसा लेकर के भाग गए और ये पहरी बार नहीं भागे है बताओ जब जब कोई भागा है बैंकों का पैसा लेकर के तो बताओ कहां का निकला है ये बैंकों में पैसा किसी और का नहीं है ये आपका और हमारा बैंकों में पैसा है हम और आप लोग अगर पैसा लेने जाएंगे तो कवो हमें और आपको सब अपनी जमीर रखनी पर जाएं मकान रखने पर जाएं तब बड़ी मुश्किल से बैंक से लोन मिलता है लेकिन कमाल के लोग हैं ये बड़े बड़े उद्योगपती लोग इन्हें पैसा मिला है बैंकों से और इनको रखना कुछ नहीं पड़ता है केवल हुआई जाज की टिकेट लेते हो और भाग तो अगर बाइस हजार क्रोड एक उद्योगपती ले गया और अभी तक के हिसाब किताब लगा लो कितने उद्योगपती पैसा ले करके भागे होंगे ये हादरास और सिकंद्राओं का दूसरे चरंड का चुनाव है क्योंकि कल मैं दूसरे चरंड वालों के बीच में था आप तीसे चंड़ वालों का चुनाव है इसमें हमारा भी बोर्ट पढ़ना है इसलिए आप से हम विसेज निवेदन करने आए हातरस के लोगों से कि इस बार गटवंदन की मदद करो गटवंदन सरकार बनाने जा रहा है और ये चुनाव कोई छोटा मोटा चुनाव नहीं है ये चुनाव आपके भविस का चुनाव है भविस कैसे बनेगा ये उसका चुनाव है ये लोग संत्र को बचाने वाला चुनाव है और बाबा साथ ने जो हमें समिदान दिया है उस समिधान को बचाने वाला भी चुनाव है इसलिए आपकी जिम्यदारी बड़ी बनती है इस चुनाव में आप लोग साइकिल की मदद करो जहां साइकिल चुना चुना रही है जहां हैंड पॉम बाले लड़ रहे होगा हैंड पॉम की मदद करना लेकिन आप लोगों ने देख लिया होगा पहले चन्ड का चुनाओ जब से साइकेल और हेंड पंप संग संग आई है भारतिय जन्ता पार्टी का दर्वाजा बंद कर दिया है और जब मैं अलीगर गया था तो अलीगर वालों से मैंने कहा इस वर भारतिय जन्ता पार्टी के दर्वाजे पर बढ़िया ताला लगवा दो जिससे कभी दुबारा उत्तफदेश में आ पाएं हमारे किसान भाई जानते होंगे उन्हें वादा किया था किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी जहां जहां हम गएं है किसानों से पूछा है कि बताओ किसान भाई यो आपकी आय दोगुनी हो गई के नहीं हो गई ये किसानों के बेटे हैं बताओ आय दोगुनी हो गई के नहीं हो गई यही बीजेपी ने कहा था के नहीं कहा था और अभी जब खाद लेने गए होगे आप लो तो बताओ खाद मिल पाई आपको के नहीं मिल पाई ना खाद मिली ना कीट नासक दवाई मिली ना डियेपी मिली और अगर फसल आपने तयार कर ली होगी तो उसकी कोई खीमत भी नहीं सरकार दे पाई और उपर से कैसे कानून लागु हो रहे थे और कैसे कानून लागु हुए थे तीन काले कानून लाए गए थे किसानों ने बरोत किया अंदोलन किया हम बढ़ाई देना चाहतें आपने किसान भाईयों को कि जिनों ने संगर्ज करकर के सरकार को जुकाने का काम किया और सरकार को तीनों काले कारून बापस लेने पड़ गए लेकिन साथ सो किसान शहीद हुए है साथ सो से ज़्यादा किसान सहीद हुए है किसी की मदद नहीं की भार्जनता पार्टी ने 700 से ज़्यादा किसान सहीद हुए है किसी की मदद नहीं हुई समाजवादी पार्टी ने तै किया है किसानों के याद में किसान इस मारक के साथ साथ जो इन किसानों के परिवारों की जान गई है किसानों की जान गई है उन परिवारों को 25 जिस खबर पर फिलाल बस्त नहीं देश दुन्या की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे के करी नियू